हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल critical Study में। आज है 20 दिसंबर 2023 और 20 दिसंबर 2023 से Current Affairs के जितने भी important question बनेंगे वो उनसे realated फैक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विजय दिवस कब मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन राइट होगा। बी ऑप्शन राइट होगा। 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया गया है। 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया गया है, ठीक है ना। अब इम्पोर्टेंट डे की बात है तो दिसंबर में जितने भी इम्पोर्टेंट डे हैं एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला है एक दिसंबर। एक दिसंबर को एक दिसंबर को मनाया गया है विश्व एड्स दिवस, बीएसएफ स्थापना दिवस। दो इम्पोर्टेंट डे हैं जो एक दिसंबर को मनाए गए हैं। दो दिसंबर को दो दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस और राष्ट्रीय उन्मू-, गुलामी उन्मूलन दिवस, तीन इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं। तीन दिसंबर को तीन दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस मनाया गया है। चार दिसंबर को चार दिसंबर को मनाया गया है भारतीय नौसेना दिवस। भारतीय नौसेना दिवस जो है चार दिसंबर को मनाया गया है, ठीक है ना। अब पाँच दिसंबर को पाँच दिसंबर को दो इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं। कौन कौन से? विश्व मृदा दिवस और राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस मनाया गया है। छः दिवस छः दिसंबर को महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया है। सात दिसंबर को सात दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस, दो इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं। आठ दिसंबर को आठ दिसंबर को मनाया गया है बोधि दिवस। बोधि दिवस आठ दिसंबर को मनाया गया है। नौ दिसंबर को नौ दिसंबर को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस नौ दिसंबर को मनाया गया है। दस दिसंबर को दस दिसंबर को मनाया गया है मानवाधिकार दिवस। मानवाधिकार दिवस दस दिसंबर को मनाया गया है। ग्यारह दिसंबर को ग्यारह दिवस दिसंबर को दो इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस और यूनिसेफ दिवस मनाया गया है। बारह दिसंबर को सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस, सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस मनाया गया है। और चौदह दिसंबर को चौदह दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया है। और ये सोलह दिसंबर को विजय दिवस मनाया गया है। ये हैं दिसंबर के सारे इम्पोर्टेंट डे जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में कौन दुनिया के शीर्ष पचास एशियाई हस्तियों की ब्रिटेन की सूची पर शीर्ष पर रहे हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी ऑप्शन राइट होगा, शाहरुख खान। ये है शाहरुख खान जो कि दुनिया की शीर्ष 50 एशियाई हस्तियों में ब्रिटेन की सूची पर शीर्ष पर रहे हैं। Shahrukh Khan C option right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में हाल ही में कौन हरुण इंडिया की टॉप टॉप हंड्रेड अंडर थर्टी की लिस्ट पर शीर्ष पर रहे हैं? तो कौन है जो शीर्ष पर रहे हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, कैवल्य बोहरा। कैवल्य बोहरा जो है ये शीर्ष पर रहे हैं, ठीक है ना। अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ कौन बने हैं? चेरी डेलापोर्ट बने हैं, ठीक है ना। पैरा कमांडो बनने वाली पहली महिला आर्मी सर्जन पायल छाबड़ा बनी है। एयर इंडिया ने अपना नया लोगो और डिज़ाइन लॉन्च किया है, ठीक है ना। अदिति स्वामी सबसे कम उम्र की भारतीय तीरंदाजी में विश्व चैंपियन रही हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन का है, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा कॉरपोरेट कार्यालय कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा सी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। दुनिया का सबसे बड़ा कॉरपोरेट, दुनिया का सबसे बड़ा कॉरपोरेट कार्यालय जो है कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो सूरत में, सी ऑप्शन राइट होगा, सूरत में बनकर तैयार हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में पेट्रो हैन पेट्रो हेनरिक का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो पेट्रो हेनिक कौन थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, ठीक है ना। ये है पेड्रो हेनरिक जो कि ब्राज़ीलियाई गॉस्पेल गायक पेड्रो हेनरिक का निधन हुआ है। गायक ने 30 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया है, यानी इनका 30 साल की उम्र में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, छठवां क्वेश्चन है, हाल ही में कोका कोला ने बॉटलिंग यूनिट किस राज्य में तीन हजार करोड़ रुपए निवास निवेश करेगी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए गुजरात। गुजरात राज्य में कोका कोला की बॉटलिंग यूनिट तीन हजार करोड़ रुपए निवेश करेगी। अब बात है गुजरात की, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। सीएम कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत गवर्नर हैं। अब बात है गुजरात की, तो इससे इम्पोर्टेंट फैक्ट अपन जान लेते हैं, ठीक है ना। घोल फिश को गुजरात की स्टेट फिश घोषित किया गया है। गुजरात का पहला रेल कोच रेस्टोरेंट राजकोट में खोला गया है।
प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्टीम इंजन वाली गुजरात की हेरिटेज ट्रेन का शुभारंभ किया है। गुजरात सरकार ने कोरोनोकॉर्पस संयंत्र पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन राइट होगा, म्यांमार। म्यांमार जो है दुनिया का सबसे बड़ा अफीम उत्पादक देश बन गया है। अब बात है म्यांमार की, तो ये है मैप में म्यांमार, ठीक है ना। म्यांमार की कैपिटल क्या है? नेपिडॉ कैपिटल है। म्यांमार क्याट जो है यहाँ की करेंसी है। और प्रेसिडेंट की बात करेंगे तो you win mint यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अब म्यांमार से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ का बनता है चक्रवात माइकोंग बंगाल की खाड़ी से टकराया, इसका नाम म्यांमार ने रखा है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में कल के रहने योग्य शहर विषय पर वैश्विक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बी ऑप्शन राइट होगा, गांधीनगर में। गांधीनगर में कल के रहने योग्य शहर विषय पर वैश्विक सम्मेलन आयोजित किया गया है गांधीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री का पुरस्कार मिलेगा? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, सविता लॉर्डेज। ये है सविता लॉर्डेज जिन्हें रॉयल्टी सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री का पुरस्कार मिलेगा। अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं कि अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में जावेद अख्तर को Padma Pani life time achievement award भी मिला है, ठीक है ना। तैंतीसवें व्यास सम्मान 2023 के लिए पुष्पा भारती स्मरण यादें यादें और वादे को चुना गया है, ठीक है ना। Satyajit Ray life time achievement award ने माइकल डगलस को भी सम्मानित किया है। शिक्षा के लिए वाइस पुरस्कार सफीना हुसैन ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में आठवां ब्रह्मपुत्र वैली पुरस्कार ब्रह्म ब्रह्मपुत्र वैली फिल्म फेस्टिवल कहाँ शुरू हुआ है? तो कहाँ शुरू हुआ है? गुवाहाटी में। बी ऑप्शन राइट होगा, गुवाहाटी में। गुवाहाटी में आठवां ब्रह्मपुत्र वैली फेस्टिवल शुरू हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में सड़सठवें राष्ट्रीय स्कूल खेल कहाँ शुरू किए गए हैं? तो सी ऑप्शन राइट होगा, नई दिल्ली में। ये है मैप में नई दिल्ली। नई दिल्ली में सड़सठवें स्कूल खेल शुरू किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में कौन international tennis hall of fame में शामिल हुए हैं?
तो उपयुक्त दोनों लिएंडर पेस और विजय अमृत अमृतराज दोनों जो हैं international tennis hall of fame में शामिल हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस आईआईटी के साथ नवाचार और अनुसंधान के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा IIT Kanpur, B option right होगा। आईआईटी कानपुर ने भारतीय नौसेना के साथ नवाचार और अनुसंधान के लिए समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? हाल ही में भारत ने स्वदेशी high speed flying wing UAV का सफल परीक्षण कहाँ किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी बी ऑप्शन राइट होगा, कर्नाटक। कर्नाटक में स्वदेशी high speed flying wing UAV का सफल परीक्षण हुआ है। अब बात है कर्नाटक की, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलुरु। और चीफ मिनिस्टर कौन है? सिद्धरमैया। और गवर्नर कौन है? थावरचंद गहलोत। थावरचंद गहलोत यहाँ के गवर्नर है। अब बात है इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं कर्नाटक से। रक्षा रमैया को कर्नाटक की टेबल टेनिस एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया है, ठीक है ना। नंबा कंबाला प्रतियोगिता का आयोजन बेंगलुरु में किया गया है। नींव लिटरेचर फेस्टिवल 2023 का आयोजन बेंगलुरु में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पंद्रहवा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने central tribal central tribal university बनाने का विधेयक को संसद ने पास कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तेलंगाना। तेलंगाना राज्य ने सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने का विधेयक संसद ने पास कर दिया है। अब बात है अब बात है तेलंगाना की, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। चीफ मिनिस्टर कौन है? रेवंत रेड्डी। और गवर्नर कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन। अब बात है तेलंगाना की, तो तेलंगाना से इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या हो सकते हैं? गद्दाम प्रसाद को तेलंगाना का नया विधानसभा अध्यक्ष चुना गया है। दुनिया के पहले थ्री डी मुंदित मंदिर का उद्घाटन तेलंगाना में किया गया है। यह है तेलंगाना से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने उस दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।